हेलो दोस्तों, आपने बहुत ही शानदार वीडियो पे क्लिक कर दिया है। दोस्तों आप लोगों के लिए एक बार फिर मैं बहुत अच्छी खबर लेकर आया हूँ, जो अभी अभी आपका RBI ATTENDANT का paper हुआ है, तीसरी शिफ्ट का जो भी पेपर हुआ है दोस्तों, बेहद आसान ये पेपर आ गया है। जैसा हमने उम्मीद किया था उससे भी ज़्यादा आसान पेपर आ गया है। अगर आपने यह वीडियो पूरा देख लिया, हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे, क्योंकि जो भी सवाल आपके आए हैं सभी को मैं ट्रिक से करा रहा हूँ। तो गाइज़ आपको पूरा आइडिया हो जाएगा क्या क्या सवाल पूछे गए, जल्दी से देख लेते हैं, सभी सवालों को ट्रिक से कर लेते हैं फटाफट। तो दोस्तों अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, तो दोस्तों ये प्लेटफॉर्म आपके लिए बेस्ट रहेगा, examatic study. आपको करना क्या है, सारी ट्रिक आपको यहीं मिल जाया करेगी। आपको करना है कि ये लाल कलर का जो बटन दिया गया है इसको दबाकर आप लोग चैनल को नीचे की साइड सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे, ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। देख लेते गाइज क्या क्या सवाल आपके पूछे गए। तो गाइज पहला सवाल आपके सामने है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के पहले भारतीय गवर्नर कौन थे? भारतीय गवर्नर की बात करें दोस्तों, सवाल को ध्यान से पढ़ेंगे तो राइट आंसर हो जाएगा आपका C D Deshmukh. C option इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इनका कार्यकाल कब तक रहा, इनका वर्किंग टाइम क्या रहा? 1943 से लेकर 1949 तक इनका कार्यकाल रहा। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के प्रतीक चिन्ह में से किसे प्रतीक चिन्ह में किसे चित्रित किया गया है? तो गाइज ये किया गया है ताड़ का वृक्ष, रॉयल बंगाल टाइगर, यानी सी ऑप्शन आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये दोनों ही आपके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी पूछा गया, वर्तमान 2021 में भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के कितने डिप्टी गवर्नर हैं? तो गाइज मैं आपको बता दूं टोटल गवर्नर आपके होते हैं पाँच। पाँच में से आपका एक होता है गवर्नर और चार होते हैं डिप्टी गवर्नर। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। तो दोस्तों इस तरीके से आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। पेपर बहुत आसान था। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर की नियुक्ति प्रधानमंत्री किन की सलाह पर करता है? तो गाइस ये किन की सलाह पर करता है? ये करता है वित्त मंत्री की सलाह पर। सी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ सभी प्यारे बच्चे वीडियो को लाइक कर रहे होंगे। मम्मी माप सॉरी मम्मी पापा का सपना पूरा करने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब भी आप लोग कर रहे होंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट चैनल है सभी गवर्नमेंट एग्जाम की ट्रिक के लिए।
एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के गवर्नर की हर महीने की तनख्वाह कितनी है, कितना वेतन है? तो गाइस इनका वेतन है ढाई लाख रुपए, ये आपको पता होना चाहिए। देख लेते गाइस अगला सवाल। एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर का कार्यकाल कितने वर्ष के लिए होता है? तो गाइज ये होता है इनका तीन वर्ष के लिए। सी ऑप्शन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। तो गाइज एक सवाल आपका ये भी पूछा गया, राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब किया गया था? तो गाइज इसका गठन किया गया था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन में। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइज आपका ये भी बढ़िया पूछा गया, भारत की ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना के समय भारत का योजना आयोग का अध्यक्ष कौन था? तो गाइज इनका नाम था डॉक्टर मनमोहन सिंह जी। देख लेते हैं अगला सवाल। दोस्तों रीजनिंग मैथ के सवालों को मैं ट्रिक से कराऊंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पेपर आपका बहुत बढ़िया होगा। अगर आपने अब ये वीडियो पूरा देख लिया हंड्रेड परसेंट आप लोग सिलेक्शन के करीब पहुंच जाओगे। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, फिरोज शाह कोटला मैदान का नया नाम क्या है? तो गाइस इसका नाम है अरुण जेटली स्टेडियम। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, श्रीलंका में किसने चौथी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो गाइस इनका नाम है महिंदा राजपक्षे। इन्होंने यहाँ पर चौथी बार देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये पूछा गया, क्रिकेट की दुनिया में महिला डॉन ब्रैडमैन को किस नाम से जाना जाता है? तो गाइस इनको जाना जाता है बेटी विल्सन के नाम से। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपका पूछा गया दोस्तों, राउफ एक डांस है किसी राज्य का, तो दोस्तों ये कौन से राज्य का एक डांस है? ये आपका जम्मू एंड कश्मीर राज्य का एक डांस है और जम्मू कश्मीर केसर के मामले में भी नंबर वन पर है। इनको जीआई टैग मिला हुआ है। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल आपसे ये भी पूछा गया, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? तो गाइस ये आपका नई दिल्ली में है। न्यू दिल्ली सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। देख लेते हैं अगला सवाल। तो गाइस एक सवाल आपका एक गणित का पूछा गया, क्वांट का एप्टीट्यूड का पूछा गया। ये सवाल कैसे करना था? राम ने एक गाय बारह हजार पाँच सौ में खरीदकर चार प्रतिशत के लाभ पे बेच दी, तो गाय का विक्रय मूल्य बताओ, गाय का सेलिंग प्राइस बताओ। और ये आ, ये क्या कितना, ये क्या है? कॉस्ट प्राइस। दोस्तों कोई भी चीज़ अपने आप में सौ परसेंट होती है, सौ परसेंट की वैल्यू है बारह हज़ार पाँच सौ। यहाँ से आपको एक परसेंट की वैल्यू कितनी निकल आएगी? एक सौ पच्चीस। और कितने परसेंट का नुकसान हुआ है? चार परसेंट का। चार परसेंट की वैल्यू निकालेंगे तो दोनों तरफ चार की गुणा कर देंगे, तो गाइस यह आएगा आपका पाँच सौ रुपये। पाँच सौ रुपये दोस्तों आपको लाभ मिल जाएगा। अब आपका सेलिंग प्राइस कैसे आएगा? जब आप कॉस्ट प्राइस में जो ये लाभ है, प्रॉफिट है, इसको ऐड कर दोगे तो कितना है हमारा कॉस्ट प्राइस? बारह हज़ार पाँच सौ।
प्लस पाँच सौ हमारा प्रॉफिट है यानी लाभ है। तो दोस्तों इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा तेरह हज़ार। तेरह हज़ार रुपये में ये गायें बेची गई होगी। तो दोस्तों सेलिंग प्राइस आ जाएगा तेरह हज़ार, आपका तेरह हज़ार इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे। आगे बढ़ लेते हैं, अगला सवाल भी देख लेते हैं। तो गाइज एक सवाल ये आपका कोडिंग डिकोडिंग का जरूर पूछा गया। क्या पूछा गया, इसको मैं सोल्व करके लेकर आया हूँ, एक बच्चे ने व्हाट्सएप पे भेजा था। दोस्तों अगर जे का कोड दस दिया गया है, जैस्मिन का कोड सात दिया गया है, एस्टिमेट का कोड आपको बताना है। क्या करेंगे, आपको ये सात बनाना है। कैसे बनाओगे, सभी कोड को जोड़ दो। जैस्मिन के सभी कोड को जोड़ने पर क्या आएगा, यह आएगा, जब आप इनका कोड लिखोगे, जे का कोड, ए का कोड, एस का कोड, सबका लिख के जोड़ोगे तो इकहत्तर आएगा। इकहत्तर को सात कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों क्या करेंगे, इकहत्तर की दोनों डिजिट को गुणा कर देंगे, गुणा करके आपका आ जाएगा सात। यही लॉजिक आपका लगाना है एस्टिमेट पर। एस्टिमेट में क्या करना है, सभी कोड को, सभी कोड को जितने भी कोड है, जैसे ई का पाँच होता है, एस का उन्नीस होता है, सभी को जोड़ के क्या आएगा बानवे। अब बानवे में इन दोनों डिजिट की गुणा करेंगे तो कितना आएगा अट्ठारह। तो राइट आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। जो बच्चा सी ऑप्शन मार के आया इनका राइट आंसर हो गया। तो दोस्तों इस प्रकार आप लोग ये सवाल करके आ सकते थे। I hope दोस्तों आपको क्लियर हो गया होगा। ऐसे ही आपको ये सवाल करना था। मैं उम्मीद करता हूं अगर आप लोग हमारे चैनल पर ऐसे ही पढ़ाई करना चाहते हो, ट्रिक से एक सरकारी नौकरी लेना चाहते हो, नीचे लाल कलर का बटन दबाकर आप जरूर जाएंगे, चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग जरूर जाएंगे। देख लेते हैं अगला सवाल क्या पूछा गया। एक गाइस आपका सवाल ये भी बहुत बढ़िया पूछा गया, यदि अठारह आदमी एक काम को पैंतीस दिन में करते हैं, इक्कीस आदमी इसी काम को कितने दिन में करेंगे, ये आपको बताना था। लॉजिक क्या लगेगा, M one D one, M two D two. M one कितना दिया गया है अठारह, गुणा कर देंगे कितने में, डी वन दिया गया है पैंतीस, एम टू कितना दिया गया है इक्कीस और डी टू आपसे पूछा है। तो सात से काटेंगे तीन बार, सात तीन इक्कीस, सात पंजे पैंतीस, तीन से काटेंगे छः बार, छः की गुणा पाँच में करेंगे तो डी टू की वैल्यू क्या आएगी छः पंजे तीस। तो दोस्तों तीस इस सवाल का राइट आंसर हो गया। जो बच्चा डी ऑप्शन मार के आया इनका राइट आंसर चला जाएगा। तो दोस्तों थर्टी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते हैं। देख लेते हैं अगला सवाल। एक सवाल गाइस आपका ये भी पूछा गया, चार संख्याएं का अनुपात दिया गया है और इनका जोड़ दिया गया है, जो ये संख्या है इनका जोड़ भी दिया गया है, सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी? आपको देखने से पता चल रहा है सबसे बड़ी संख्या होगी सेवन। सेवन की वैल्यू निकालनी है। अब देखो अगर हम इनका जोड़ करेंगे तो कितना आएगा, यह आएगा आपका पंद्रह। आप जोड़ के देख लो पंद्रह आएगा, ठीक है। और पंद्रह की वैल्यू कितनी दी गई है एक सौ पाँच।
तो दोस्तों यहाँ से एक की वैल्यू निकाल लेंगे, कितनी आएगी, सात, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच होते जब काटोगे आप लोग। अब सात की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ से दोनों तरफ सात की गुणा करेंगे, यह आएगा आपका सात सत्ते उनचास, फोर्टी नाइन इस सवाल का राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग इस प्रकार ये सवाल करके आ सकते थे, फोर्टी नाइन इस सवाल का राइट आंसर चला जाएगा। ठीक है गाइस, तो दोस्तों जो भी बच्चों ने मुझे यहाँ पर सवाल बताए हंड्रेड परसेंट रियल सवाल मैंने आपको बता दिए हैं। अगर आप लोग दो हज़ार इक्कीस में मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हो, एक गवर्नमेंट जॉब लेना चाहते हो, तो दोस्तों नीचे लाल कलर का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएंगे, बेल आइकन को ऑन कर लेंगे ताकि सभी ट्रिक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमारे चैनल examatic study पर आपको टाइम टू टाइम मिलता रहे। तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।